Hello everyone, welcome once again in my YouTube channel in AK career academy. तो देखिए, अभी हम लोग क्लास टेन के फिजिक्स को पढ़ रहे हैं, जिसमें आपको दूसरा चैप्टर पढ़ाया जा रहा है, प्रकाश का अपवर्तन यानी रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। और इसमें हम आपको पिछले वीडियो में बताए थे कि उत्तल लेंस और अवतल लेंस क्या होता है, उसमें प्रकाशीय केंद्र, वक्रता केंद्र, मुख्य अक्ष और वक्रता त्रिज्या क्या होती है, फिर उस उत्तल लेंस और अवतल लेंस में फोकस दूरी क्या होती है। अगर वो आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से देख सकते हैं। और आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं उत्तल लेंस में प्रतिबिंब का बनना, दैट उत्तल लेंस में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कैसे बनता है, ये हम आपको समझाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको याद दिला दें थोड़ा सा कि उत्तल लेंस होता क्या है। जैसे मान लीजिए कि ये कोई गोलीय सतह है और इधर भी कोई गोलीय सतह है, और इस दोनों गोलीय सतहों के बीच में जो घिरा हुआ भाग है इसी को हम उत्तल लेंस कहेंगे। तो देखिए, इसके बीच में ये वाला भाग घिरा हुआ है, इसके बीच में ये वाला भाग घिरा हुआ है, और फिर तो इसी भाग को हम क्या कहेंगे, यही हो गया उत्तल लेंस। अब इसमें आप समझेंगे कि उत्तल लेंस में होगा क्या कि ये जो है, ये इधर वाला जो गोला है, इस गोला का जो सेंटर है, इस गोला का जो केंद्र है, इसको कहेंगे वक्रता केंद्र, और इस गोला का भी जो केंद्र है इसको भी हम क्या बोलेंगे, वक्रता केंद्र। तो इसमें ये जो लेंस है, लेंस का ये भी वक्रता केंद्र हो गया और लेंस का ये भी वक्रता केंद्र हो गया। तो इसमें तो वक्रता केंद्रों की संख्या दो हो गया, तो एक को सी वन बोलेंगे और एक को सी टू बोलेंगे। फिर इसके बाद हम करते क्या है कि ये दोनों सी वन और सी टू दोनों को जब हम मिला देंगे तो दोनों को मिलाने वाली जो सरल रेखा होगी इसी को मुख्य अक्ष कहा जाता है। फिर इसके बाद लेंस की जो ऊपरी सिरा और निचली सिरा है इसको भी मिला देंगे और इसको मिलाने वाली जो रेखा होगी इसको द्वारक कहा जाएगा। और यहाँ पे जो इंटरसेक्ट कर रहा है मुख्य अक्ष और द्वारक, इसका सबसे लेंस का बीच वाला जो बिंदु है इसको प्रकाशीय केंद्र यानी ऑप्टिकल सेंटर के नाम से जाना जाता है। आया समझ में? अब इसमें होगा क्या कि ये जो प्रकाशीय केंद्र है और ये जो वक्रता, आ, वक्रता केंद्र है, ये दोनों के बीच का जो पॉइंट है, ये दोनों के बिल्कुल बीच वाले पॉइंट को हम फोकस बोलते हैं। तो ये भी फोकस होगा, ये दोनों के बीच वाले पॉइंट को भी हम क्या बोलेंगे, फोकस बोलेंगे। तो लेंस में तो दो फोकस भी हो गया, तो इसको बोलेंगे एफ वन और इसको बोलेंगे एफ टू। तो इस प्रकार उत्तल लेंस में जो भी रचनाएं हैं वो हम आपको जो है बताएं। अब देखिए, जो गोला का एक्स्ट्रा पार्ट था इसको हम यहाँ से इरेज कर देते हैं, हटा देते हैं, ताकि केवल उत्तल लेंस ही बचा रहे, केवल हमें उत्तल लेंस से ही मतलब है। तो देखिए, आपको हम दर्पण में ही बताए थे कि चाहे लेंस हो चाहे दर्पण हो, कुछ भी हो, अगर उसमें वस्तु को रखने की बात आएगी तो हमेशा आपको याद रखना है कि वस्तु को हमेशा आप कहाँ रखेंगे, तो वस्तु को आपको हमेशा रखना है ऋणात्मक दिशा की ओर। लेकिन देखिए, जब इसमें हम प्रतिबिंब को बनाएंगे तो वास्तव में ये वक्रता केंद्रीय है, लेकिन यहाँ पे हम सी वन नहीं लिखते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं टू एफ वन। ऐसा इसलिए लिखते हैं बिकॉज देखिए यहाँ टू एफ वन भी हम लिख सकते हैं, और टू एफ वन क्यों लिखते हैं भाई, क्योंकि यहाँ से प्रकाशीय केंद्र से फोकस दूरी जितना दूरी पर है ना, प्रकाशीय केंद्र से ये वक्रता केंद्र उसका डबल दूरी पर है। मेरे कहने का मतलब कि अगर प्रकाशीय केंद्र से यहाँ तक अगर चार सेंटीमीटर है तो प्रकाशीय केंद्र से यहाँ तक आठ सेंटीमीटर होगा, मतलब ये दोगुनी दूरी पे, फोकस दूरी से दोगुनी दूरी पे आ रहा है, इसलिए इसको टू एफ वन लिख रहे हैं। वैसे ही इसको हम क्या लिखेंगे, टू एफ टू लिखेंगे। इस प्रकार लिखकर और तब इसमें कंडीशन हम बनाएंगे। तो देखिए इसमें छह गो स्थिति टोटल बनेगा जिसमें हम प्रतिबिंब को बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें वस्तु को रखा जाएगा प्रकाशीय केंद्र और फोक एफ वन के बीच। सबसे पहले हम यहाँ पे वस्तु को रखेंगे, फिर वस्तु को रखेंगे एफ वन पर, फिर वस्तु को रखेंगे एफ वन और टू एफ वन के बीच, फिर वस्तु को रखेंगे टू एफ वन पर, फिर वस्तु को रखेंगे टू एफ वन और अनंत के बीच, फिर इसके बाद वस्तु को रखेंगे हम कहाँ पर, अनंत पर। तो इस प्रकार ये टोटल जो है इसमें छह कंडीशन बनेगा, एक दो तीन चार पाँच छः, छह स्थितियों में हम वस्तु को रखकर और उसका प्रतिबिंब जो है हम बना सकते हैं। अब देखिए इस प्रतिबिंब को बनाने के लिए, इसका किरण आरेख खींचने के लिए दो नियमों को ध्यान में रखना है, और वो दो नियम क्या है उसको भी आप समझिए यहाँ पे। जैसे मान लीजिए कि ये कोई उत्तल लेंस है और उत्तल लेंस में ये रहा इसका प्रकाशीय केंद्र, और यहाँ पे हम लिख देते हैं एफ वन, यहाँ पे लिख दिए हम टू एफ वन, यहाँ पे लिख दिए इस, आ, यहाँ पे हम लिख देते हैं एफ टू, और फिर यहाँ पे लिख देते हैं हम टू एफ टू। तो इसमें होता क्या है, सबसे पहले जब मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण को आपतित करते हैं तो यहाँ से रिफ्रैक्शन के बाद यानी यहाँ से लौटने के बाद ये फोकस से होकर लौट जाता है, यानी फोकस, फोकस से होकर ये अपवर्तित हो जाता है, क्रॉस कर जाता है। फिर इसके बाद अगर जब प्रकाश के किरण को प्रकाशीय केंद्र के दिशा में आपतित करेंगे, यानी प्रकाश का किरण जो है जब प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरता है, जब प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरता है तो वह बिना मुड़े हुए सीधे निकल जाता है। आपको ये याद रखना है, ये कोई प्रकाश का किरण है, जब यहाँ से आप, आप इसको प्रकाशीय केंद्र से होकर जब ले जाएंगे तो ये बिना मुड़े हुए सीधे निकल जाएगा। आपको ये दो नियम ध्यान में रखना है। पहला नियम कि जब मुख्य अक्ष के समांतर आपतित करते हैं प्रकाश की किरण को तो वह फोकस से होकर अपवर्तित होता है। फिर दूसरा नियम कि जब प्रकाशीय केंद्र के दिशा में आपतित करते हैं तो फिर वो बिना मुड़े हुए सीधे निकल जाता है। तो देखिए इसमें छः को जो कंडीशन था उसमें बारी बारी से हम सारे कंडीशन की चर्चा करेंगे। तो यहाँ हम लिख देते हैं स्थिति फर्स्ट। स्थिति फर्स्ट में क्या होगा, प्रकाशीय केंद्र और ये एफ वन है तो लिख देंगे जब वस्तु, जब वस्तु प्रकाशीय केंद्र, प्रकाशीय केंद्र और एफ वन के बीच हो, और एफ वन के बीच हो, ठीक है, जब वस्तु प्रकाशीय केंद्र और F1 के बीच हो तब उसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा, ये हम सबसे पहले सीखेंगे। तो देखिए, ये जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे हम बना दिए एक उत्तल लेंस और इस उत्तल लेंस में ये इसका द्वारक हो गया, और फिर यहाँ पे हम क्या करें कि इसका एक मुख्य अक्ष हम खींच लेते हैं, मुख्य अक्ष इसका हम खींच लिए। अब क्या होगा कि यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि प्रकाशीय केंद्र हो गया, यहाँ पे हम रख दिए F1 और यहाँ पे हम रख दिए टू एफ वन, फिर इधर आएंगे तो हम रख दिए F2 और फिर इधर रख दिए टू एफ टू, ठीक है। और वस्तु को हमें रखना है प्रकाशीय केंद्र और F1 के बीच। तो मान लीजिए कि यहाँ पे हम कोई, ये कोई वस्तु है जिसको रख दिए, इस वस्तु का नाम दे देते हैं ए बी, ठीक है। और हम करेंगे क्या, सबसे पहले, सबसे पहले तो मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण को आपतित किया जाएगा, यानी जो मुख्य अक्ष गया है उसी के समांतर प्रकाश की किरण को ले जाएंगे तो ये फोकस से होकर अपवर्तित हो जाएगा, यानी फोकस से होकर ऐसे लौट जाएगा, ठीक है। दूसरे कंडीशन में हम क्या करते हैं, जब प्रकाशीय केंद्र के दिशा में आपतित करेंगे, यानी वस्तु से भी होकर जाना चाहिए और प्रकाशीय केंद्र से भी होकर जाना चाहिए, ठीक है। तो जब ऐसे आपतित करेंगे तो ये क्या होगा, प्रकाशीय केंद्र के दिशा में जब जाता है तो वह बिना मुड़े हुए सीधे निकल जाता है, ऐसे सीधे निकल जाएगा। तो ये देखिए इधर तो कहीं ये दोनों प्रकाश का जो किरण है इधर कहीं नहीं मिलेगा, बिकॉज इसके बीच का जो डिस्टेंस है वो बढ़ते जा रहा है, तो इधर कहीं नहीं मिलेगा, इसलिए इसको बैक साइड ले जाएंगे, पीछे की ओर ले जाकर, पीछे की ओर इसको बढ़ाकर और तब इसको हम मिलाने की कोशिश करेंगे, पीछे की ओर बढ़ाकर तब इसको हम मिलाएंगे। तो मान लीजिए कि इसको हम थोड़ा सा पीछे की ओर बढ़ा दिए और वैसे ही इसको भी हम थोड़ा पीछे की ओर जो है बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो पीछे की ओर बढ़ाने में पता चला कि यहाँ पे आके ये दोनों मिल गया, तो जहाँ पे मिलता है वहीं पे लिख देते हैं ए डैश और फिर उसको एकदम वर्टिकली नीचे लाकर उसको लिख देते हैं हम क्या, बी डैश। तो ये उस वस्तु का प्रतिबिंब बन गया। तो देखिए यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा कौन कौन से चीज़ों को, यहाँ लिखना पड़ेगा कि इस स्थिति में प्रतिबिंब कहाँ बना। सबसे पहले इस स्थिति में प्रतिबिंब, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, दर्पण के पीछे बनता है, जो कैसा होता है, जो आभासी, आभासी कॉमा सीधा और, और वस्तु के कंपैरिजन में आप देखेंगे तो वस्तु से ये बड़ा है। देखिए वस्तु इतना छोटा, प्रतिबिंब बड़ा हो गया और वस्तु से बड़ा होता है। आपको ये चीज़ यहाँ पे केयर करना है। तो आप वीडियो को पॉज करके और पहले स्थिति फर्स्ट को उतार लेंगे, उसके बाद ही हम स्थिति सेकंड पे पहुंचेंगे। तो देखिए अब इसके बाद आइए हम समझाते हैं आपको स्थिति सेकंड को कि <clears throat> ये क्या कह रहा है। तो देखिए स्थिति सेकंड में क्या होता है कि इसमें वस्तु को आप कहाँ रखेंगे।
तो सबसे पहले ये चीज़ तो आपको हम बताएँ ही कि स्थिति सेकंड में वस्तु को आपको कहाँ रखना है, फोकस पर ही, F1 पर ही। जब वो वस्तु कहाँ हो, F1 पर स्थित हो, तब उसका इमेज कैसे बनेगा ये आपको सीखना है। तो देखिए वस्तु को हमें रखना है F1 पर। तो सबसे पहले हम उत्तल लेंस यहाँ पे एक ड्रॉ करते हैं, एक उत्तल लेंस बनाते हैं और यहाँ पे ये इसका द्वारक हो गया और फिर ये मान लीजिए कि इसका ये जो है इसका मुख्य अक्ष हो गया। तो मुख्य अक्ष यहाँ पे पहले खींच लिए हम। अब क्या होगा, ये प्रकाशीय केंद्र यहाँ बराबर बराबर दूरी पर देना है, ये हो गया F1 और यहाँ पे हम मान लेते हैं टू एफ वन। इधर आए तो ये हो गया F2 और यहाँ पे हम मान लेते हैं टू एफ टू। और वस्तु को हमें कहाँ रखना है, तो वस्तु को रखना है F1 पर। तो वस्तु मान लीजिए कि ये कोई वस्तु है जिसको हम F1 पर रख दिए, इसका नाम दे देते हैं ए बी। पहले क्या करते हैं, पहले मुख्य अक्ष के समांतर ले जाते हैं। तो मुख्य अक्ष के समांतर अगर प्रकाश की किरण को आपतित करेंगे तो ये फिर क्या होगा, फोकस से होकर लौट जाएगा। जब प्रकाश की किरण को मुख्य अक्ष के समांतर आपतित करते हैं ना, तो वो अपवर्तन के बाद क्या होता है कि फोकस से ये जो F2 आपको यहाँ पे दिख रहा है, F2 से होकर अपवर्तित हो जाता है। तो यहाँ ये होगा क्या कि F2 से ही होकर अपवर्तित हो जाएगा, क्रॉस कर जाएगा, ठीक है। फिर दूसरे कंडीशन में हम आपको बताए थे कि प्रकाशीय केंद्र के दिशा में आपतित करना है, यानी ए से भी होकर जाना चाहिए और प्रकाशीय केंद्र से भी होकर जाना चाहिए। तो देखिए इस कंडीशन में क्या होगा कि ऐसे ये अपवर्तित हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि प्रकाश का किरण जो निकला, ये दोनों, ये प्रकाश का किरण इधर और इधर गया, तो दोनों एक दूसरे के समांतर जा रहा है, पैरेलल जा रहा है। तो समांतर जा रहा है तो इसको ये तो इधर कहीं मिलेगा नहीं, और इसको आप पीछे भी बढ़ाएंगे तो कहीं नहीं मिलेगा, बिकॉज इधर भी तो समांतर जाएगा, तो ये कहीं नहीं मिलेगा। तो कहीं नहीं मिलेगा तो यहाँ पे हम मान के चलेंगे कि ये दोनों प्रकाश का किरण जो है अनंत पर मिल गया। तो लिखेंगे इस स्थिति में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, अनंत पर बनता है, प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। अब जब मान ही लिए हैं कि अनंत पर मिलेगा, जब मान लिए हैं कि अनंत पर मिलेगा तो फिर अनंत पे मिलेगा तो वास्तविक, बिकॉज वास्तव में जाके मिल रहा है, ठीक है। तो लिख देंगे जो वास्तविक कॉमा उल्टा और वस्तु के बराबर या वस्तु से बड़ा या वस्तु से छोटा। तो देखिए ये बहुत ज़्यादा दूर जाकर और ये मिलेगा तो फिर होगा क्या कि ये वस्तु से बहुत बड़ा होगा, क्योंकि अनंत पे जाके मिल रहा है। तो प्रतिबिंब का जो साइज होगा वो क्या होगा, वस्तु से बहुत बड़ा। तो लिख देंगे और वस्तु से बहुत बड़ा होता है। ठीक है, तो इस प्रकार ये जो सेकंड कंडीशन था ये भी हम बना लिए। अब आइए इसके बाद हम देखते हैं स्थिति थर्ड को भी। तो देखिए तीसरा स्थिति क्या होगा, तो यहाँ पे हम लिखते हैं स्थिति थर्ड, और स्थिति थर्ड में आप खुद से सोचिए कि वस्तु को कहाँ रखना है। यहाँ लिख दिए कि जब वस्तु एफ वन और टू एफ वन दोनों के बीच में, एफ वन और टू एफ वन के बीच हो, तब उसका प्रतिबिंब कैसे और कहाँ बनेगा, इसको सीखना है। तो जैसे मान लीजिए कि हम करें क्या कि यहाँ पे हम सबसे पहले एक उत्तल लेंस बना लेते हैं। यहाँ पे हम क्या किए कि एक उत्तल लेंस बना लिए और ये रहा इसका द्वारक, ठीक है, और फिर इसका मुख्य अक्ष हम खींच लेते हैं यहाँ से। मान लीजिए कि यहाँ से हम इसका मुख्य अक्ष खींच लिए और फिर इसके बाद ये रहा प्रकाशीय केंद्र, और यहाँ पे मान लीजिए कि ये हो गया एफ वन, ठीक है, और यहाँ पे बराबर दूरी पे हम लिख दिए सी वन, फिर इधर लिख दिए एफ टू और फिर इधर लिख दिए, सॉरी सी वन नहीं, सी वन के जगह पर हम यहाँ टू एफ वन लिखते हैं, तो यहाँ फिर क्या लिख देंगे टू एफ टू। और वस्तु को कहाँ रखना है, एफ वन और टू एफ वन के बीच। मान लीजिए यहाँ पे हम वस्तु को रख दिए, वस्तु का नाम दे देते हैं ए बी, ठीक है, और इसका प्रतिबिंब देखिए कैसे बनेगा। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या कि मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण को आपतित करेंगे। तो ये जब अपवर्तन होगा तो ये फोकस से होकर प्रकाश का जो किरण है ये एफ टू से होकर अपवर्तित होगा, ठीक है। फिर जब प्रकाशीय केंद्र के दिशा में हम आपतित करेंगे, प्रकाशीय केंद्र के दिशा में फिर जब हम आपतित करेंगे तो इस स्थिति में, एक मिनट, प्रकाशीय केंद्र के दिशा में जब हम आपतित करेंगे तो यह बिना मुड़े हुए और सीधे निकल जाएगा, ये मुड़ेगा भी नहीं और सीधे निकल जाएगा। तो देखिए ये दोनों आकर और ये लगभग जो है यहाँ पे मिल रहा है, तो यहीं पे लिख देंगे ए डैश और इसको ऊपर की ओर बढ़ा के यहाँ पे हम क्या लिख देंगे बी डैश। तो अब अब बताइए इसका प्रतिबिंब कैसे और कहाँ बन गया। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि इस स्थिति में, इस स्थिति में प्रतिबिंब जो है, इस स्थिति में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, आ, तो प्रतिबिंब बनता है टू एफ टू और लास्ट में आएगा अनंत, टू एफ टू और अनंत के बीच बनता है, अनंत के बीच बनता है, जो कैसा होता है, जो वास्तव में मिला है, तो हम लिखेंगे जो वास्तविक, और फिर उल्टा तो डेफिनेटली होगा ही, उल्टा और वस्तु से बड़ा है कि छोटा है कि बराबर है, तो वस्तु से तो बड़ा ही प्रतिबिंब बना है, और वस्तु से बड़ा होता है। तो ये रहा स्थिति थर्ड। अब इसको भी आप उतार लेंगे और उसके बाद आइए हम पहुंचते हैं स्थिति फोर पे। और देखिए स्थिति फोर क्या है, इसको समझिए आप अच्छा से। तो स्थिति फोर में वस्तु को हम कहाँ रखेंगे, यहाँ ध्यान से समझेंगे। तो वस्तु को अब टू एफ वन पर ही रख देना है। तो जब हम यहाँ लिख देते हैं कि जब वस्तु टू एफ वन पर ही, टू एफ वन पर ही स्थित हो तब उसका प्रतिबिंब कैसे और कहाँ बनेगा, ये सीखिए। तो जैसे मान लीजिए कि ये हो गया आपका उत्तल लेंस, ये उत्तल लेंस हो गया और ये रहा इसका द्वारक, ठीक है। और हम क्या किए कि यहाँ से इसका ये मुख्य अक्ष मान लीजिए हो गया, यहाँ पे लिख देते हैं वक्रता, सॉरी प्रकाशीय केंद्र, ये मान लीजिए हो गया एफ वन और उतना ही बराबर दूरी पर यहाँ लिख दिए हम टू एफ वन। फिर यहाँ पे हम लिख देते हैं एफ टू, थोड़ा सा और इधर एफ टू, और यहाँ पे हम लिख देते हैं टू एफ टू। और हमें वस्तु को कहाँ रखना है, वस्तु को हमें रखना है टू एफ वन पर। तो यहाँ पे एक सीधी वस्तु को ऐसे रखें और इसका नाम दे दिए ए बी। पहले हम क्या करेंगे कि पहले मुख्य अक्ष के समांतर ले जाएंगे। तो मुख्य अक्ष के समांतर जब हम आपतित करते हैं ना, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि मुख्य अक्ष के समांतर जब हम ले जाते हैं तो वैसी स्थिति में अपवर्तन के बाद वो एफ टू से होकर प्रकाश का किरण जो है गुजरता है ऐसे, ठीक है। फिर दूसरे कंडीशन में हम क्या करेंगे कि यहाँ प्रकाशीय केंद्र के दिशा में, मतलब जो प्रकाशीय केंद्र है ना उसके डायरेक्शन में हम आपतित करेंगे, तो फिर ये क्या होगा, यहाँ पे मिल गया। तो जहाँ पे मिल जाता है ना वहीं पे लिख देंगे हम क्या, ए डैश, और इसको ऊपर बढ़ा के यहाँ पे क्या लिख देंगे, बी डैश। तो आप देखें कि इस स्थिति में जब वस्तु को टू एफ वन पे रखें तो फिर हम लिख सकते हैं कि इस स्थिति में प्रतिबिंब भी कहाँ बन गया, इस स्थिति में प्रतिबिंब भी, प्रतिबिंब जो है टू एफ टू पर बनता है। कहाँ बनता है, टू एफ टू पर बनता है, जो कैसा है, वास्तविक है। तो लिख दिए जो वास्तविक कॉमा उल्टा और वास्तविक उल्टा और वस्तु के बराबर होता है। जनरली देखिए आप, ये और ये दोनों लेंथ जो है बराबर ही है, जो वस्तु के बराबर होता है। तो जब आप वस्तु को रखेंगे टू एफ वन पर तो उसका प्रतिबिंब बनेगा टू एफ टू पर, और वैसे स्थिति में वास्तविक उल्टा और वस्तु से बराबर भी प्रतिबिंब होता है। तो ये तीसरी नहीं बल्कि ये चौथा कंडीशन था, चौथी स्थिति थी। तो आप इसको भी उतार लेंगे। अब इसके बाद आइए हम आपको समझाते हैं पांचवा स्थिति और पांचवा कंडीशन में क्या होगा और कैसे इमेज बनेगा, इसको सीखिए। देखिए पांचवा कंडीशन जो होता है इसमें वस्तु को हम कहाँ रखेंगे, यहाँ लिख देते हैं स्थिति फाइव, और स्थिति फाइव में वस्तु को हम रखेंगे टू एफ वन और अनंत के बीच। तो यहाँ लिख दिए जब वस्तु टू एफ वन और अनंत के बीच हो, टू एफ वन और अनंत के बीच हो, तब उसका इमेज कैसे बनेगा? तो यहाँ पे सीखिए आप। जब वस्तु टू एफ वन और अनंत के बीच हो तो ये मान लीजिए कि उत्तल दर्पण हो गया और ये रहा इसका द्वारक और ये प्रकाशीय केंद्र, और फिर यहाँ बीच से हम क्या कर दिए कि हम इसका मुख्य अक्ष जो है, मुख्य अक्ष इसका हम खींच लिए। तो ये मान लीजिए कि हो गया मुख्य अक्ष। अब ये रहा इसका प्रकाशीय केंद्र और यहाँ पे हम दे देते हैं, यहाँ पे मान लीजिए दे देते हैं एफ वन, यहाँ पे हम रख देते हैं बराबर डिस्टेंस पर टू एफ वन, यहाँ पे आ गए एफ टू और ये हो गया हमारा टू एफ टू, ठीक है। और वस्तु को, वस्तु को कहाँ रखना है, तो वस्तु को रखना है टू एफ वन और अनंत के बीच। तो मान लीजिए कि हम वस्तु को यहाँ पे रख दिए, ये हो गया हमारा वस्तु, ठीक है। वस्तु का नाम दे देते हैं ए बी, जो टू एफ वन और अनंत के बीच है। तो सबसे पहला कंडीशन में आपको क्या करना है, प्रकाश के किरण को मुख्य अक्ष के समांतर आपतित करना है। प्रकाश का जो किरण है इसको सबसे पहले मुख्य अक्ष के समांतर आपतित करना है। तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि अपवर्तन के बाद जो है ये फोकस से होकर लौट जाएगा। अपवर्तन जब होगा ना तो ये फोकस एफ टू से होकर अपवर्तित हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, प्रकाशीय केंद्र के दिशा में आपतित करेंगे, यानी प्रकाश के किरण को प्रकाशीय केंद्र के दिशा में हम लेकर जाएंगे, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, जब प्रकाशीय केंद्र के दिशा में हम लेकर जाएंगे तो ये ऐसे बढ़ेगा और यहाँ से कट करते हुए आगे बढ़ जाएगा। तो जहाँ पे कट किया वहीं पे लिख देंगे ए डैश और इसको ऊपर बढ़ा के क्या लिख देंगे, बी डैश। तो आप देख रहे हैं कि इस स्थिति में, इस स्थिति में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, लिख दिए इस स्थिति में प्रतिबिंब F2 और टू एफ टू, एफ टू और टू एफ टू के बीच, के बीच बनता है, बनता है जो कैसा है, वास्तव में मिला है, यानी वास्तविक है, जो वास्तविक है, उल्टा है और वस्तु से बड़ा छोटा, छोटा ही है, प्रतिबिंब छोटा सा बना है और वस्तु से छोटा होता है, वस्तु से छोटा होता है, ठीक है। तो ये रहा आपकी पांचवी स्थिति। अब इसके बाद हम देखते हैं लास्ट कंडीशन, यानी छठा स्थिति क्या है और उसमें कैसे जो है प्रतिबिंब हम बनाएंगे। तो देखिए छठा स्थिति जो है क्या है, जब वस्तु को हम कहाँ रखें, अनंत पे रखें। तो यहाँ पे लिख दिए स्थिति सिक्स में जब वस्तु अनंत पर स्थित हो, अनंत पर स्थित हो, तब ऐसे कंडीशन में उसका इमेज जो है कैसे बनेगा। तो अनंत पर स्थित करना है तो जैसे मान लीजिए कि ये रहा हमारा उत्तल लेंस, और उत्तल लेंस में ये द्वारक हो गया, ये प्रकाशीय केंद्र हो गया, और मान लीजिए कि ये रहा हमारा, ये जो है ये मुख्य अक्ष हम बना देते हैं यहाँ से, ये मान लीजिए कि मुख्य अक्ष है, ठीक है। और यहाँ पे हम लिख देते हैं एफ वन, यहाँ पे लिख देते हैं टू एफ वन, इधर आए तो एफ टू, और ये हो गया टू एफ टू। और अनंत से प्रकाश का किरण आ रहा है, तो अनंत से जब भी आता है तो हमें समांतर लाना पड़ता है। जैसे जब हम फोकस पे वस्तु को रखे थे, आपको याद दिला दें कि जब हम वस्तु को फोकस पे रखे थे तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बना था, अनंत पर बना था। और समांतर अनंत पर का क्यों माने थे, क्योंकि प्रकाश का किरण समांतर जा रहा था, तो हम मान ली कि चलो भाई ये अनंत पे जाके मिलेगा। तो वैसे ही वस्तु को अनंत पे रखा गया है तो अनंत पे रखा गया है, यानी समांतर आपको क्या करना होगा, प्रकाश की किरणों को, दो गो प्रकाश के किरण आपको समांतर लाना होगा। जैसे मान लीजिए कि एक प्रकाश का किरण ये हो गया और एक प्रकाश का किरण ये हो गया, ये दोनों प्रकाश के किरणों को हम एक दूसरे के समांतर लेकर आए और यहाँ पे लिख दिए अनंत, अनंत से आती हुई, अनंत से आती हुई किरणें, यानी ये दोनों जो प्रकाश की किरणें हैं ये अनंत से आ रही है। तो देखिए ये तो प्रकाशीय केंद्र की दिशा में न गया है, यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर से होके जा रहा है। तो जो प्रकाशीय केंद्र के दिशा में जब प्रकाश का किरण जाता है तो फिर ये होता क्या है, बिना मुड़े हुए, बिना मुड़े हुए ऐसे ये मुड़ेगा नहीं, बल्कि बिना मुड़े हुए ऐसे सीधे निकल जाएगा, ठीक है, ये मुड़ेगा नहीं। तो ये प्रकाशीय केंद्र की दिशा में जब आपतित करते हैं तब ऐसा होता है, ठीक है। एक मिनट रुकिए, इसको थोड़ा क्लियर कर लें हम। ये बिना मुड़े हुए प्रकाशीय केंद्र के दिशा में चूंकि आया है इसलिए ये बिना मुड़े हुए सीधे निकल जाएगा। ये यहाँ पे हम क्या लिखे हैं, एफ टू लिखे हैं, इसको ऊपर लिखते हैं ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। तो देखिए जब फोकस पे वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है, अनंत पर बनता है। तो जब वस्तु को अनंत पे रख दिए हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, फोकस पर बनेगा। वस्तु फोकस पर था तो प्रतिबिंब अनंत पर, तो जब वस्तु को अनंत पर रखेंगे तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, फोकस पर। तो वस्तु अनंत पर है, इसका मतलब प्रतिबिंब उसका फोकस पर ही बनेगा। तो एगो प्रकाश का किरण तो सीधे निकलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एक प्रकाश का किरण डेफिनेटली एकदम सीधा निकलेगा जो प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजर रहा है, मुड़ेगा नहीं। लेकिन ये वाला मुड़ेगा और मुड़ के कहाँ जाएगा ये हम कैसे समझेंगे भाई, ये तो मुख्य अक्ष के समांतर भी नहीं है, कोई रूल का पालन भी नहीं कर रहा है। लेकिन हमें इतना पता है कि वस्तु को अनंत पर रखें तो प्रतिबिंब फोकस पे बनेगा, इसलिए हमें पता है कि ये मुड़ के आएगा और फोकस पर ही मिलेगा, तभी तो प्रतिबिंब फोकस पे बनेगा। तो इसलिए फोकस के जो नीचे हम एक मार्क कर लेंगे और इसको मोड़ कर और उसी जहाँ पे मार्क किए हैं ना, मोड़ने के बाद लाकर और वहीं पे हम इसको मिलाएंगे। तो जहाँ पे मिला वहीं पे लिख देंगे ए डैश और इसको ऊपर बढ़ा के क्या लिख देंगे, बी डैश। तो लिख देंगे कि इस स्थिति में, इस स्थिति में प्रतिबिंब कहाँ बनता है? प्रतिबिंब F2 पर बनता है, बनता है जो वास्तव में मिला है तो हम वास्तविक बोलेंगे, जो वास्तविक कमा उल्टा और वस्तु से बहुत छोटा। अब अनंत पर वस्तु रखा गया तो बहुत बड़ा होगा, लेकिन प्रतिबिंब इतू सा है, छोटा सा, जो और वस्तु से बहुत छोटा होता है, बहुत छोटा होता है। तो देखिए इस प्रकार उत्तल लेंस में छह कंडीशन था प्रतिबिंब के बनाने का, सब आपको हम बता दिए। तो और आपको इसमें दिखा कि उत्तल लेंस में आभासी प्रतिबिंब बनता है, वास्तविक बनता है, सीधा भी बनता है, उल्टा भी बनता है, वस्तु से बराबर, वस्तु से छोटा, वस्तु से बड़ा, हर एक प्रकार का इसमें प्रतिबिंब बनता है। तो इस वीडियो में हम इतना ही रहने देंगे और अगले वीडियो में हम आपको समझाएंगे अवतल लेंस में प्रतिबिंब का बनना, दैट अवतल लेंस में कैसे प्रतिबिंब बनेगा।